दोस्तों, हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस का जो बहाली था उसी के बारे में कि जो उसका एग्जाम हुआ था तो उसका फिर से री एग्जाम शेड्यूल जारी कर दिया गया है। लेकिन इस बार यूपी पुलिस के द्वारा और यूपी के सरकार के द्वारा एक बहुत ही बेजोड़ जो निर्देश है वह सभी को दिया गया है और जो लोग की एग्जाम देने वाले जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए एक नया अपडेट जारी किया गया है जिसमें उन लोगों को कुछ फैसिलिटी भी दिया जाएगा। तो जब हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा और उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा क्या-क्या फैसिलिटी आप लोगों को मिलेगा जब आप फिर से दोबारा एग्जाम देने के लिए आप लोग जाएंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रेस नोट के द्वारा कुछ यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला गया है जिसमें बोला जा रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस की लिखित परीक्षा का आयोजन जो है वह फिर से किया गया है। इसमें बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा आरक्षी नागरिक पुलिस के साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस की लिखित परीक्षा दिनांक तेईस अगस्त दो हज़ार चौबीस और चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को, पच्चीस अगस्त को और तीस अगस्त को और इकतीस अगस्त को आयोजित कराने का निर्णय लिया गया है। मतलब कि जो यूपी पुलिस का जो बहाली आया हुआ था दो हज़ार तेईस में और जो परीक्षा जो रद्द हो गया था, कैंसिल कर दिया गया था परीक्षा होने के बाद भी, तो उसी को फिर से दोबारा री एडमिट कार्ड और री उसका जो एग्जाम है वो फिर से लिया जाएगा, जो कि उसका डेट रखा गया है तेईस अगस्त को से लेकर के आपका इकतीस अगस्त तक रखा गया है, जिसमें तेईस, चौबीस, पच्चीस और तीस और इकतीस अगस्त इसमें शामिल है। लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है कि अवगत कराना है कि यह परीक्षा जो है वो पूर्व में निरस्त कर दी गई थी। माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश द्वारा निर्देशित किया गया था कि यह परीक्षा छः माह के अंदर शुचिता एवं पारदर्शिता के उच्चतम मानकों को दृष्टिगत रखते हुए पुनः आयोजित की कराई जाएगी। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस परीक्षा को लेकर परीक्षा को एक निश्चित समय सीमा के अंतर्गत सुरुचितापूर्ण एवं पारदर्शी तरीके से उच्चतम मानकों के अनुसार आयोजित करने की प्रतिबद्धता के क्रम में यह कार्यक्रम घोषित किया गया है। ये जो कार्यक्रम है यह माननीय जो सरकार है उत्तर प्रदेश के उनके द्वारा किया गया है और बताया जा रहा है कि चयन प्रक्रिया को पारदर्शी एवं शुचितापूर्ण ढंग से कराए जाने के संबंध में परीक्षा संबंधित विभिन्न व्यवस्थाओं तथा परीक्षा की तैयारियों, परीक्षा केंद्रों का चयन, परीक्षार्थियों का सत्यापन और यहाँ पे रोके जाने का आदि हेतु विस्तृत दिशा निर्देश उत्तर प्रदेश शासन द्वारा दिनांक उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस को जारी किए गए हैं। यह परीक्षा इन सभी मानकों के अनुसार की जाएगी। यहाँ पे उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा कुछ गाइडलाइंस निकाला गया है, कुछ दिशा निर्देश निकाला गया है, उसके बारे में हम जानते हैं। और ये जो गाइडलाइंस है वो आपका उन्नीस जून को ही निकाल दिया गया था। तो यहाँ बताया जा रहा है कि उल्लेखित यह है कि उत्तर प्रदेश शासन, यहाँ बोला जा रहा है कि सार्वजनिक परीक्षाओं में अनुचित साधनों जैसे प्रश्न पत्र लीक होना, उत्तर पुस्तिकाओं से छेड़खान आदि को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश सार्वजनिक परीक्षा अध्यादेश दो हज़ार चौबीस दिनांक एक जुलाई दो हज़ार चौबीस को अधिसूचित किया गया है कि इस अधिनियम का प्रावधान किया गया है। मतलब कि ये जो इस बार उत्तर प्रदेश जो जो सार्वजनिक परीक्षा जो होगी, इसमें कुछ जो बातों को ध्यान देना है उसको हम लोग आगे जानेंगे। यह जो प्रावधान निकाला गया, जो अधिनियम निकाला गया है एक जुलाई को, तो बताया जा रहा है कि इस अधिनियम के अंतर्गत परीक्षा में अनुचित साधनों का उपयोग प्रयोग करना, नकल करना, नकल कराना, प्रश्न पत्र प्रतिरूपण कराना या प्रकट करना या प्रकट करने का षड्यंत्र करना आदि कृत अपराध की श्रेणी में आते हैं, जो इस अधिनियम के अंतर्गत दंडनीय है। जो बताया जा रहा जा रहा है कि यहाँ पे कि उत्तर प्रदेश के शासन द्वारा सार्वजनिक परीक्षाओं का अनुचित साधनों जैसे प्रश्न पत्र लीक होना, उत्तर पुस्तिकाओं छेड़खान आदि को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश सार्वजनिक परीक्षा जो है तो इसके अध्यादेश दो हज़ार चौबीस में एक जुलाई को अधिसूचित किया गया था और अधिनियम निकाला गया था कि अब जो लोग की इस प्रकार के जब काम करेंगे कि अगर वो लोग नकल कराते हैं, नकल कराने का काम करते हैं, प्रश्न पत्र लीक करवाते हैं, तो ऐसे लोगों को दंड दिया जाएगा और उन लोगों को अधिनियम में जो चल रहा है तो इस अधिनियम के तहत तो इस अधिनियम के तहत उनको दंड दिया जाएगा। और बताया जा रहा है कि ऐसे प्रकरणों में एक करोड़ तक जुर्माना और आजीवन कारावास तक की सजा दोनों ही हो सकती है। जो लोग ऐसा काम करेंगे, छेड़खानी करेंगे या तो फिर अगर पेपर लीक करवाएंगे, उनको एक करोड़ तक का जुर्माना हो सकता है या तो आजीवन कारावास भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे कुछ छात्रों के लिए भी यहाँ पे बात कहा गया जो कि यहाँ बताया जा रहा है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में प्रोन्नति बोर्ड द्वारा आरक्षी नागरिक पुलिस के साठ हजार दो सौ चौवालीस पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस की लिखित परीक्षा उपरोक्त उल्लिखित तिथियों में आयोजित की जाएगी। जन्माष्टमी त्योहार के कारण परीक्षा में अंतराल दिया गया है, जो डेट दिया गया है उसमें अंतराल किया गया है क्योंकि जन्माष्टमी बीच में पड़ रहा है। तो उक्त तिथियों को प्रतिदिन दो पालियों में यह परीक्षा संपन्न होगी तथा प्रति पाली में लगभग पाँच लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होंगे। मतलब जो एग्जाम होगा यह दो पालियों में होगा, फर्स्ट पाली और सेकंड पाली। और लेकिन जो बिहार पुलिस का जो इस बार एग्जाम होने वाला है बिहार पुलिस का, वह बस एक ही पाली में होगा, दिन में बस एक ही पाली आयोजित किया जाएगा। लेकिन उत्तर प्रदेश जो पुलिस है का जो बहाली है इसमें दो पालियों में एग्जाम किया जाएगा, जिसमें कि एक पाली में पाँच लाख जो अभ्यर्थी हैं वो परीक्षा देंगे, मतलब दोनों पाली मिला करके दस लाख जो अभ्यर्थी हैं वो एग्जाम देंगे। और यहाँ बताया जा रहा है कि उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की निःशुल्क बस सेवा की सुविधा रहेगी। अभ्यर्थी अपनी सुविधा अनुसार इसका लाभ ले सकते हैं, जिसके पास और जिसके लिए बस से यात्रा करने वाले अभ्यर्थियों को अपने प्रवेश पत्र की अतिरिक्त दो प्रतियां Download करनी होगी तथा उसकी एक प्रति परीक्षा केंद्र के जनपद तक की यात्रा एवं दूसरे प्रति परीक्षा उपरांत अपने जनपद तक की यात्रा के लिए बस कंडक्टर को प्रस्तुत करना होगा।
मतलब बोला जा रहा है कि जो लोग इस बार यूपी पुलिस का एग्जाम देने के लिए आएंगे उनको जो तो उनको जो उत्तर प्रदेश सरकार है उनके द्वारा बस की जो फैसिलिटी है वह दी जाएगी। उनके जो भी आप बस की फैसिलिटी लेना चाहेंगे तो वैसे वो लोग बस में जा सकते हैं, लेकिन जाने से जब जाएंगे तो वहाँ पे उनको दो अतिरिक्त एडमिट कार्ड Download करना होगा, जो कि एक जाते वक्त जो बस के जो कंडक्टर होंगे उनको देंगे और एक आते वक्त बस के कंडक्टर को देंगे। इस प्रकार से उनको छूट मिलने वाली है। और जो यूपी सरकार है वो इस बार बस की जो फैसिलिटी है वह पूरे उत्तर प्रदेश में दी हुई है। तो ये कुछ गाइडलाइंस था और जो एग्जाम है वो आपका 23 अगस्त से लेकर के 31 अगस्त तक होने वाला है। यही कुछ अपडेट आया हुआ था यूपी पुलिस के द्वारा। तो सोचिए कि आप लोगों को वीडियो के माध्यम से समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर बताएं, कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों इसमें और भी अगर आपको दिलचस्पी है, रुचि है, तो आपको यूपी पुलिस के बारे में ऑल इन्फॉर्मेशन फिर से नए वीडियो में लेकर के आएंगे। तो अगर अगला वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इस latest update and new topic के साथ। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करना न भूलें। तो टाटा, जय।